सिमरिया बिंदटोली में हुए भीषण अगलगी कांड के बाद आज पीड़ित लोगों से मिलने पहुंचे विकासशील इंसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी। लोगों को किया आर्थिक मदद। मदद की व्यवस्था तमाम जगहों से हो रही है, होना भी चाहिए, क्योंकि विदित हो कि बरौनी प्रखंड अंतर्गत सिमरिया बिंदटोली में भीषण अगलगी के बाद वहां के जो लोग हैं अब वो सड़कों पर आ गए हैं। जहां एक तरफ आधिकारिक स्तर पर मदद किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ अब राजनीतिक गलियारों से भी मदद के हाथ आगे बढ़ने लगे हैं, क्योंकि इस भीषण अगलगी कांड में 200 से अधिक घर जो है वह जल गया, हजारों लोग प्रभावित हैं। इन लोगों के सामने भोजन तक की समस्या है, वस्त्र और आवास तो बहुत ही नागवार सी स्थिति बनी हुई है। छोटे छोटे बच्चे, महिला, मवेशी, इन तमाम लोगों के सामने समस्या बनी हुई है। हालांकि आज वहां के स्थानीय लोगों से मिलने पहुंचे विकासशील इंसान पार्टी के संस्थापक सह राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी, जिन्होंने इन लोगों से शिविर में जाकर बात किया। उस पूरे हुए जो जले हु, जला हुआ पूरा क्षेत्र था, उस क्षेत्रों में घूमकर उन तमाम विहंगम स्थितियों को देखा। साथ ही फोन के माध्यम से बड़े अधिकारियों से बात भी किया। विदित हो कि इस मदद के गुहार में पूर्व से ही जिला प्रशासन बेगूसराय एवं यहाँ के कई अधीनस्थ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके द्वारा मदद किया जा रहा है। अंचल अधिकारी बरौनी के द्वारा भी आर्थिक रूप से मदद किया जा रहा है, उन्हें सहयोग प्रदान किया जा रहा है। वहीं इन्होंने कहा कि यह काफ़ी दुखद भरा दृश्य है, यह क्षण जो है अपने आप में मार्मिक है, क्योंकि जिन लोगों का घर जला है वह मजदूर वर्ग के लोग हैं, मजदूरी करके किसी तरह अपना गुजर बसर कर रहे थे। लेकिन जो सूचना मिल रही है कि बिजली के शॉर्ट सर्किट से यह आग लगा और उसके बाद ये सारी व्यवस्थाएं हुई, तो उन्होंने कहा कि मैं सरकार से भी मांग करता हूं कि सरकार इन चीज़ों पर ध्यान दे। आज जिस तरह से स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे हैं, उससे पूर्व कहीं ना कहीं स्मार्ट तार बिछाया जाता तो व्यवस्थाएं बेहतर होती। इस दुख की घड़ी में हम इन लोगों के साथ हैं और मदद करते रहेंगे।